हेलो बच्चों, आज हम जिस चैप्टर की शुरुआत करेंगे वो है RESPIRATION IN PLANTS, मतलब कि पौधों में श्वसन। अब पौधे जो हैं वो बिल्कुल जीवित हैं और जंतु भी जीवित हैं, मतलब पौधे और जंतु जो हैं ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं। तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के कुछ जो बिल्कुल स्पेसिफाइड कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं, जो कि बिल्कुल विशेष लक्षण हैं, उनमें एक लक्षण है श्वसन। अब सवाल ये उठता है कि जैसे हम हैं, हम जंतु जगत के प्राणी हैं, तो हमारे पास श्वसन की एक प्रणाली है। पर आप जब पौधे को देखते हैं तो आप पौधों में देखिए, आपको पत्ते दिखेंगे, फूल दिखेंगे, तना दिखेगा और ज़मीन के अंदर आपको जड़ें दिखेंगी। पर इनमें कोई ऐसा अंग आपको नहीं दिख रहा है जिसको आप नॉस्ट्रिल कह सकें या जिसको आप ट्रैकियल डिफाइन कर सकें, लंग्स कह सकें, फेफड़े कह सकें, ऐसा कोई अंग इनमें नहीं होता। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं पौधों में श्वसन की, तो जाहिर सी बात है कि पौधों में श्वसन हो रहा है। तो कैसे होता है वो, और श्वसन क्यों होना चाहिए? चाहे किसी भी प्राणी की बात लें आप, जंतु जगत की लें या पौधे जगत की लें, पादप जगत की लें, तो वो श्वसन होना क्यों चाहिए? क्या कारण है कि श्वसन हमारे लिए बहुत ही आवश्यक एक मेटाबॉलिज्म है, एक कार्यिकी है, एक फिजियोलॉजी है, और इसके बिना जीवन असंभव है। तो यदि मैं आपको लेकर के चलूं थोड़ा सा वेद वेदांत की ओर, तो देखिए सांसों का ही खेला ये पूरा जगत है। जब तक सांस है तब तक आस है, और इन सांसों के बीच में, मतलब सांसों का जाना और आना, इसके बीच को ही हम क्या कहते हैं? प्राण कहते हैं। तो ये जो प्राण है, ये अगर पौधे जो हैं वो जीवित हैं तो उनके अंदर भी ये श्वसन होता है। अब श्वसन के फायदे क्या हैं, क्या होता है? आप भोजन करते हैं ऊर्जा के लिए। भोजन जब ऊर्जा के लिए करते हैं तो उस ऊर्जा का निर्माण कैसे होता है? ऑक्सीडेशन से। मतलब जो ऑक्सीकरण होता है, जो ऑक्सीडेशन होता है, ऑक्सीजन के साथ ग्लूकोज का मॉलिक्यूल टूटता है। Breakdown of carbohydrate C six H twelve O six, आप देख रहे हैं कि C six H twelve O six plus O two gives you C O two, H two O और एनर्जी। तो ये जो ऊर्जा है ये तभी निकलती है जब ऑक्सीडेशन हो।
अब ये जो ऑक्सीडेशन है पौधों में तभी होगा जब ऑक्सीजन रहेगी। तो यहाँ पर कैसे ऑक्सीजन आएगी और कैसे CO2, क्योंकि CO2 तो यहाँ भी निकल रहा है, तो CO2 कैसे निकलेगी बाहर, ये चीज़ें थोड़ा सा समझने की बात है। सबसे पहले तो हम ये देखें कि श्वसन को समझने के लिए हमको प्रकाश संश्लेषण मतलब फोटोसिंथेसिस में थोड़ा सा हमको वापस जाना पड़ेगा। जो फोटोसिंथेसिस हो रहा है, क्योंकि हम हेटेरोट्रॉप्स हैं, हम अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, हम पौधों के ऊपर निर्भर होते हैं, ये बात आपको सबको पता है। लेकिन पौधे ऑटोट्रॉफ्स होते हैं और ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, मतलब इनका ग्लूकोज इन्हीं के अंगों में बन रहा होता है। अब ग्लूकोज का बनना आपको पता है कि प्रकाश के द्वारा क्लोरोफिल में होता है, थाइलेकॉइड्स में होता है, आपने देखा है। और ये जो आ, इसका रॉ मटेरियल है, जो भोजन बनाने के लिए, जो ग्लूकोज बनाने के लिए जो इनको आ, कच्चे पदार्थ चाहिए, वो क्या है? तो वो है कार्बन डाइऑक्साइड और वो है H2O। तो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी जो है, पानी तो इन्होंने अवशोषित कर लिया जड़ों के थ्रू ज़मीन के नीचे से, और CO2 ये लेते हैं। जैसे हमारा गैसियस एक्सचेंज कैसे होता है, नॉस्ट्रल के थ्रू होता है और फिर वो ट्रैकिया के थ्रू जाता है लंग्स में, और वहाँ पर फिर एक आप देखिएगा कि जो ट्रैकियल सिस्टम से जो लंग्स में गई है वायु, वहाँ पर एल्वियोलाई है और एल्वियोलाई के ऊपर में कैपिलरीज बिछी हुई है और कैपिलरीज में ब्लड है और ब्लड में फिर वो एब्जॉर्ब हो जाता है। तो ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होता है और CO2 release होता है। वही चीज़ अब यहाँ पर भी होना है। तो ये जो गैसियस एक्सचेंज है, चूंकि यहाँ पर एक नॉस्ट्रिल एंड लंग्स का सिस्टम नहीं है, तो कैसे होगा? तो यहाँ पर दो छिद्र हैं, दो पोर हैं, एक है स्टोमेटा और एक है लेंटिसेल। आपने बड़े पेड़ों के तनों में देखा होगा कि कुछ कटाव होते हैं, कुछ जो बिल्कुल मोटे कड़े से जो बार्क होते हैं, उन बार्क के बीच बीच में आप देखिए कैसे यहाँ पर कटाव दिख रहा है, लेंटिसेल इसको हम कहते हैं। तो ये लेंटिसेल, इनके थ्रू यहाँ पर गैसियस एक्सचेंज होता है। और दूसरा आप देखिए स्टोमेटा, यंग स्टेम्स या पत्ते, हरे पत्ते, पत्तों के ऊपरी और निचले भाग में देखिए रंध्र पाए जाते हैं, उनको कहते हैं हम स्टोमेटा। अब स्टोमेटा का आप स्ट्रक्चर देखिए तो यहाँ पर आपको गार्ड सेल्स दिख रहे हैं और गार्ड सेल के बीच में आप देखिए इस तरह से एक पोर दिख रहा है। ये जो पोर है, गार्ड सेल के खुलने और बंद होने से ये पोर का खुलना और बंद होता है। तो जब पोर खुलते हैं तो गैसेस एक्सचेंज होने लगती है और जब पोर बंद होते हैं तो गैसेस एक्सचेंज अपने आप बंद हो जाती है। अब चूंकि बात हम कर रहे हैं पौधों की, तो यहाँ गैसियस एक्सचेंज थोड़ा सा अलग होगा। बच्चों इसको ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर प्रकाश संश्लेषण हो रहा है, मतलब CO2 इनका रॉ मटेरियल है, अर्थात ये CO2 को कंज्यूम कर रहे हैं। यही इन पौधों की सबसे बड़ी अच्छाई है और सबसे बड़ा वरदान है हमारे लिए कि ये CO2 consume करते हैं और हमारे वातावरण को शुद्ध करते हैं और ये ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। आप देख रहे हैं कि ऑक्सीजन रिलीज होता है जब ग्लूकोज बनता है फोटोसिंथेसिस में। यहाँ देखिए फोटोसिंथेसिस का फॉर्मूला आया है और फोटोसिंथेसिस के फॉर्मूले में यहाँ पर क्या हो रहा है कि ग्लूकोज बन रहा है और ग्लूकोज के साथ साथ क्या बन रहा है, ऑक्सीजन बन रहा है। तो यह फोटोसिंथेसिस का की सबसे बड़ी एक अच्छाई है, एक योगदान है, हमारे लिए वरदान है। जब ये ऑक्सीजन रिलीज होता है तो स्टोमेटा खुलता है और जब CO2 अंदर आता है तो स्टोमेटा खुलता है। लेकिन हमने अब RESPIRATION की बात की है तो RESPIRATION या श्वसन में क्या हो रहा है, बिल्कुल उलट प्रक्रिया चल रही है। थोड़ा सा ऑक्सीजन जो यहाँ फोटोसिंथेसिस में बना वो अब रिटेन हो जाएगा श्वसन के लिए, और जो CO2 श्वसन के बाद निकल रहा है वो कंज्यूम हो जाएगा फोटोसिंथेसिस में। कभी-कभी आपने दादी नानी को कहते सुना होगा कि रात में पौधों के पास नहीं जाना है। क्यों नहीं जाना है? भूत प्रेत होते हैं ऐसी बात नहीं है। उनका मानना है कि पौधों के आसपास रात को जो पूरा का पूरा माहौल है वो उतना शुद्ध नहीं हो पाता, क्योंकि रात में फोटोसिंथेसिस नहीं चल रही होती है, मतलब ऑक्सीजन रिलीज नहीं हो रहा है। तो वहाँ पर क्या हो रहा है, CO2 release हो रहा है। और दिन में जो CO2 release हो रहा है RESPIRATION से, इसका अर्थ ये नहीं लगाना है कि पौधे दिन में सांस नहीं लेते हैं। बहुत साफ सुथरे ढंग से बातों को समझिए कि पौधे दिन में भी सांस लेते हैं, रात में भी सांस लेते हैं। जैसे हम लेते हैं पूरे दिन, सोते समय भी हम लेते रहते हैं सांस, वैसे ही पौधों का श्वसन भी चलता रहता है। पर चूँकि पौधे ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, इसलिए अपने श्वसन से निकला हुआ CO2 भी वो कंज्यूम कर लेते हैं फोटोसिंथेसिस में। तो क्या निकला वहाँ पर दिन में? ऑक्सीजन ही निकला। तो दिन में पौधों के आसपास का वातावरण क्या हुआ? शुद्ध हुआ।
ऑक्सीजनेटेड हुआ, ऑक्सीजोन हुआ। जैसे जिम के आसपास आप जाते हो, आपको ऑक्सीजोन आजकल कहीं कहीं पार्क में ऑक्सीजन सेंटर लिखा होता है, ऑक्सीजोन लिखा होता है, तो वो शुद्ध होते हैं। लेकिन रात में ऑक्सीजन का रिलीज बंद हो जाता है, फोटोसिंथेसिस नहीं होता। तो उस केसेस में क्या होगा वहाँ पर कि जब फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है तो ऑक्सीजन नहीं निकलेगा, तो वातावरण क्या होगा, वहाँ पर ऑक्सीजन कम होगा। और यदि आपके घर के आसपास बगीचा है, पौधों की संख्या ज़्यादा है, तब तो और भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि कंसंट्रेशन ऑफ CO2 ही ज़्यादा होगा उस केस में, तो वातावरण बिल्कुल अशुद्ध होगा। इसलिए रात में पौधों के बीच में नहीं रहना चाहिए या किसी बड़े वृक्ष के नीचे नहीं सोना चाहिए। जैसे बड़ा वृक्ष क्या है? पीपल है। और पीपल की बात मैं आपको बता दूं, बहुत ही साइंटिफिक बात है, पीपल is a plant जिसके दोनों तरफ स्टोमेटा की संख्या बिल्कुल बराबर है और वो लगातार ऑक्सीजन रिलीज करता है। पर चूँकि वो इतना विशाल वृक्ष है कि यदि वो श्वसन करने लगे तो आप सोचो कि रात में उसका CO2 release भी उतना ही ज्यादा होगा। इसलिए बोलते हैं ना कि पीपल के पेड़ के पास तो बिल्कुल ही नहीं गुजरना रात को, उसका कारण यही है। और दिन में वही पीपल का वृक्ष क्या है? भगवान का घर है, उसकी पूजा करना है, करते हैं ना हम पूजा पीपल की। तो ये जितने भी पौधों की पूजा करना, पहाड़ों की पूजा करना, नदियों की पूजा करना, ये सब सेक्रेड ग्रूव्स हैं बच्चों। ये सब हमको सिखाते हैं कि प्रकृति हमारे लिए वरदान है, हमको उनकी पूजा करना चाहिए, we should worship them, ये सिखाते हैं। इनके बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। तो आइए अब आगे चलते हैं। फिर से हम श्वसन में, RESPIRATION में, RESPIRATION IN PLANTS में, और अब RESPIRATION IN PLANTS में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम क्या-क्या यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स को। क्या होता है सबस्ट्रेट, क्या होता है वो पदार्थ? तो हमने देखा कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, प्रोटीन है, है ना। इनकी जब ब्रेकडाउन होती है, ये जब टूटते हैं तो इनका अलग-अलग कैलोरी रिलीज होता है। इनका क्वेशेंट, इनका जो गुणांक है वो अलग-अलग होता है, ठीक है। तो इनके गुणांक अलग होने से, श्वसन गुणांक अलग होने से, क्वेशेंट अलग होने से हमारे श्वसन क्रिया की दर पर प्रभाव पड़ता है। तो ये रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स में हम देखेंगे। दूसरा बिंदु हम इसमें देखेंगे गैसियस एक्सचेंज, जो अभी हमने चर्चा की, डिस्कशन किया गैसियस एक्सचेंज पे, हमने स्टोमेटा और लेंटिसेल पे भी बात की।
फिर आता है कि श्वसन के प्रकार कितने होते हैं। तो बच्चों, श्वसन तो बेसिकली आपको पता है कि दो तरह के हो सकते हैं। एक तो वो जिसमें कि ऑक्सीजन यूज़ हो और एक वो जिसमें ऑक्सीजन का उपयोग ना हो। तो अगर ऑक्सीजन यूटिलाइज हो रहा है तो ऑक्सीजन जब यूटिलाइज हो रहा है तो आप देखिए उसको कहते हैं हम एरोबिक RESPIRATION, और जब ऑक्सीजन यूटिलाइज नहीं होता है तो उसको हम कहते हैं एनारोबिक RESPIRATION। अब ये जो रेस्पिरेशंस हैं, अगर हम बात करें एरोबिक या एनारोबिक रेस्पिरेशंस की, <clears throat> तो आप देखिए कि फिर से जो इनके मैकेनिज्म्स हैं, पार्ट ये एरोबिक्स के हैं, पर एक ऐसा पार्ट है जिसमें ऑक्सीजन इज नॉट रिक्वायर्ड, और जो पूरे बायोस्फीयर में, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, बिल्कुल एक सरीखा चलता है, एक जैसा वो चलता है, उसमें कहीं कोई तब्दीली नहीं आती, कोई फर्क नहीं आता, और उस प्रोसेस को हम कहते हैं ग्लाइकोलिसिस। एक्चुअली ग्लाइकोलिसिस क्या है? इसमें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ती और पार्शियल ऑक्सीडेशन मतलब एंजाइमेटिक मशीनरी है, एंजाइम्स के थ्रू ही पूरी तरह से पूरी प्रक्रिया जो है वो एंजाइम के द्वारा ही संपन्न हो जाती है। और इसमें एक ग्लूकोज जो है वो टूटता है दो पायरुविक एसिड के मॉलिक्यूल में। कितने पायरुविक एसिड के मॉलिक्यूल में? दो पायरुविक। और दो पायरुविक एसिड का मॉलिक्यूल जब बनता है तो दो एटीपी भी बनते हैं। एटीपी मतलब एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और साथ ही साथ NADH2 बनता है, वो भी दो मॉलिक्यूल बनते हैं। अच्छा, अब जब ये ग्लाइकोलिसिस संपन्न होता है तो ग्लाइकोलिसिस के संपन्न होने में यहाँ देखिए कि पायरुविक एसिड बन चुका है। एनारोबिक अब हम देखते हैं, क्योंकि अब पायरुविक एसिड किसमें जाएगा? ऑक्सीडेशन में जाएगा, जिसको हम क्रेब्स साइकिल बोलेंगे, ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन बोलेंगे, सिट्रिक एसिड फॉर्मेशन बोलेंगे, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन बोलेंगे। लेकिन अब एनारोबिक किसको बोलेंगे हम? तो एनारोबिक होता है, फिर से ये दो भागों में डिवाइड है। एक होता है फर्मेंटेशन और दूसरा होता है लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन। अच्छा, फर्मेंटेशन जो होता है, आप देखिए फर्मेंटेशन में क्या बन रहा है, इथाइल अल्कोहल बन रहा है, C two H five O H बन रहा है। और जब C two H five O H बन रहा है तो यहाँ देखिएगा आप कार्बन डाइऑक्साइड भी बन रहा है।
बन रहा है? यही सवाल पूछा जाता है। लेकिन जब ऑक्सीजन के एब्सेंस में ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल को तोड़ा जाता है, जब इसका ब्रेकडाउन होता है और CO2 नहीं बनता है तो क्या बनता है? तब तीन कार्बन वाला लैक्टिक एसिड बनता है, जिसका एम्पिरिकल फॉर्मूला आप देखिए C3H6O3। तो यहाँ क्या बन गया? लैक्टिक एसिड बन गया। आई बात समझ में? ये लैक्टिक एसिड जब बन रहा है तो CO2 नहीं बन रहा है। CO2 नहीं बना, लैक्टिक एसिड बना। एनारोबिक RESPIRATION, क्योंकि ऑक्सीजन यूज नहीं हुआ। इथाइल अल्कोहल बना और CO2 भी बना, पर ऑक्सीजन यूज नहीं हुआ। एनारोबिक RESPIRATION मतलब दो तरह का, एक फर्मेंटेशन जिसमें इथाइल अल्कोहल बना और एक लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन। ये जनरली हमारी मसल्स में होता है और बहुत डीप इनसाइड सेल्स होती हैं पौधों में, उनमें ये एनारोबिक RESPIRATION पाया जाता है। तो ये हमने देखा एक तो फर्मेंटेशन और दूसरा लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन। अब आगे जब बढ़ते हैं तो ये जो, अ, प्रक्रिया है ये आएगी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के साथ साथ जब ये प्रक्रिया आगे बढ़ेगी तो आप देखेंगे कि इसमें किस तरह से इलेक्ट्रॉन एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल में पास ऑन हो रहा है, ठीक है। और फिर हम देखेंगे, जैसे आपने दुकानों में देखा होगा, कॉमर्स के बच्चे बैलेंस शीट बनाते हैं, है ना। जब दुकान, व्यापार, इसमें बोलते हैं ना भाई कितनी आमदनी हुई, कितना खर्चा हुआ। आप घरों में भी एक बैलेंस शीट बनाते हैं, क्रेडिट डेबिट के, अ, का हिसाब किताब रखते हैं, बैंक में ये काम होता है। तो हमारे बायोस्फीयर में भी एक बैलेंस शीट चलती है जिसको हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी बैलेंस शीट। आई बात समझ में? तो इस रेस्पिरेटरी बैलेंस शीट में हम ये देखेंगे कि कितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स कंज्यूम हो रहे हैं और कितनी एनर्जी रिलीज हो रही है, ठीक है। फिर आती है बात रेस्पिरेटरी क्वेश्चन की। तो रेस्पिरेटरी क्वेश्चन मतलब गुणांक, श्वसन गुणांक। फैट अगर टूट रहा है तो कितना, अ, एनर्जी उसका, कितना रेस्पिरेटरी क्वेश्चन है, आरक्यू कितना है। कार्बोहाइड्रेट टूट रहा है तो आरक्यू कितना है, और अगर प्रोटीन टूट रहा है तो आरक्यू कितना है, मतलब रेस्पिरेटरी क्वेश्चन कितना है। तो <coughs> अब यहाँ देखिएगा कि RESPIRATION की इतनी सारी बातें करने के बाद हम बार-बार यही बोल रहे हैं कि फैट टूट रहा है, प्रोटीन टूट रहा है, कार्बोहाइड्रेट टूट रहा है, पर क्या टूट रहा है उसमें? What is being broken? टूट क्या रहा है? Carbon carbon bond is being broken. आ गई बात समझ में? जो कार्बन कार्बन बॉन्ड है वो टूट रहा है। और आपने केमिस्ट्री में पढ़ा है कि जब भी बॉन्ड टूटता है तो एनर्जी रिलीज होती है, और जब बॉन्ड बनता है तो एनर्जी कंज्यूम होती है। इसीलिए जब RESPIRATION में ये कार्बन कार्बन बॉन्ड टूटते हैं तो एनर्जी रिलीज हो रही है, मतलब एटीपी बन रहा है। अब अगर हम देखते हैं मेटाबॉलिक पाथवेज में, तो मेटाबॉलिज्म क्या है? कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म का मिश्रण है, है ना? यही तो पढ़ा है आपने कि भाई मेटाबॉलिज्म क्या है, तो metabolism is equals to catabolism plus anabolism. अब एनाबॉलिज्म हम किसको बोलते हैं? फॉर्मेशन को, बनने को। और कैटाबॉलिज्म हम किसको बोलते हैं? टूटने को। मतलब यहाँ क्या हो रहा है RESPIRATION में? ग्लूकोज टूट रहा है तो कैटाबॉलिज्म, और एटीपी बन रहा है तो एनाबॉलिज्म। तो ये ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कैटाबॉलिज्म भी हो रहा है और जिसमें एनाबॉलिज्म भी हो रहा है। मतलब it is called the amalgamation, the combination of both the process, मतलब दोनों ही प्रक्रिया का यह मिश्रण है और इसलिए हम इसको कहते हैं एम्फीबोलिक पाथवे। क्या कहते हैं? एम्फीबोलिक पाथवे या एम्फीबोलिज्म। एम्फी का मतलब होता है टू, एम्फीबिया, जो दो, अ, मीडियम में रह सकते हैं, एम्फी है ना, तो एम्फी थिएटर, एम्फी, अ, बॉलिज्म, दो, अ, इसमें हो रहा है, बन भी रहा है और टूट भी रहा है, इसको हम कहते हैं एम्फीबोलिज्म। Got it? अब हम देखते हैं कि जो हम, अ, एनारोबिक और, अ, एरोबिक्स की जब हम बात करते हैं तो कुछ ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो बिल्कुल, अ, पूरी तरह से ऑक्सीजन के उपस्थिति में ही श्वसन कर सकते हैं, और कुछ पौधे जो हैं ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ही श्वसन करेंगे। आपने देखा होगा लेग हीमोग्लोबिन एक आता है, लेग हीमोग्लोबिन कहाँ पर मिलता है? लेग्यूम्स की जड़ों में, है ना? और जब आप उसको काटते हैं तो आपको लाल रंग का दिखता है। वो एक्चुअली ऑक्सीजन स्केवेंजर है, तो वो ऑक्सीजन को खा लेता है, क्योंकि वहाँ पर जो नाइट्रिफिकेशन हो रहा है उसके लिए उसको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, तो वो स्केवेंजर की तरह उसको खा लेता है, ऑक्सीजन को कंज्यूम कर लेता है। मतलब वो क्या है? ऑब्लिगेटरी एनारोब्स हुए, वो ऑक्सीजन में सरवाइव नहीं कर पाएँगे। और ऐसे ही ऑब्लिगेटरी एरोब्स होते हैं जो ऑक्सीजन के बिना सरवाइव नहीं कर पाएँगे। पर कुछ ऐसे होते हैं जो ऑक्सीजन मिल गया तो भी वो सरवाइव कर लेंगे, और ऑक्सीजन नहीं मिला तो भी वो अपना दूसरा मोड चेंज कर लेंगे। उनको हम बोलते हैं फैकल्टेटिव। क्या कहते हैं? फैकल्टेटिव। तो फैकल्टेटिव में आप देखिए कि फैकल्टेटिव एरोब्स का मतलब क्या हो रहा है कि अगर ऑक्सीजन नहीं है तो दे आर वेरी हैप्पी, लेकिन अगर ऑक्सीजन है तब भी they can survive. Is that clear? तो ये हुए फैकल्टेटिव। इनके पास एक वैकल्पिक व्यवस्था होती है कि ऑक्सीजन के बिना भी सर्वाइव कर सकते हैं। उसी तरह से फैकल्टेटिव एनारोब्स और फैकल्टेटिव एरोब्स, ऑक्सीजन मिला तो भी सर्वाइव करेंगे, नहीं मिला तो भी सर्वाइव करेंगे। तो ये चीज़ें आती हैं। अब जब भी हम बात शुरू करते हैं एंजाइमेटिक मशीनरी की, तो हम बात अपनी रखते हैं किसके लिए? ग्लाइकोलिसिस के लिए। और ग्लाइकोलिसिस के बारे में हमने क्या देखा है? एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल कितने में ब्रेकडाउन हो रहा है? दो पायरुविक एसिड में, ठीक है, और दो एटीपी बन रहे हैं और दो NADH2 बन रहे हैं। अब ये जो पूरी की पूरी ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस है, ये टेन स्टेप प्रोसेस है, इसमें दस स्टेप आते हैं और बहुत सारे एंजाइम्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन इनको तीन बेसिक प्रकार में, मतलब इनके तीन जो बेसिक डिविजन्स हैं वो हैं, एक है फॉस्फोराइलेशन और दूसरा है splitting of fructose one six phosphate और तीसरा है फॉर्मेशन ऑफ पायरुविक एसिड। तो हम अपनी अगली क्लास में शुरू करेंगे, हम देखेंगे प्रोसेस ऑफ ग्लाइकोलिसिस कि ग्लाइकोलिसिस में जो स्टेप्स हैं, जो एंजाइमेटिक स्टेप्स हैं, वो कैसे आगे बढ़ेंगे और किस तरह से ये तीन प्रक्रियाएं phosphorylation, splitting of fructose one six phosphate and formation of pyruvic acid अपने अंजाम तक पहुंचेंगी, अपने रिजल्ट को ये ओरिएंट करेंगी। तो तब तक के लिए बच्चों आप इस कक्षा का रिवीजन करिए और हम फिर मिलेंगे ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस के साथ। बच्चों, क्रेब्स साइकिल और ग्लाइकोलिसिस दोनों प्रक्रिया देखने के बाद आइए हम देखते हैं कि इन दोनों प्रक्रियाओं में मुख्य अंतर क्या है। ग्लाइकोलिसिस में देखिए यह नौ चरणों का रेखीय पथ है। क्रेब्स साइकिल यह आठ चरणों का रेखीय पथ है, चक्रीय पथ है। मतलब एक लीनियर पाथवे है और एक साइक्लिक पाथवे है। ग्लाइकोलिसिस कोशिका द्रव्य में होता है, अर्थात साइटोप्लाज्म में होता है। इसमें श्वसनी क्रियाधार ग्लूकोज होता है। क्रेब्स साइकिल जबकि माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और इसमें श्वसनी क्रियाधार एसिटिल कोएंजाइम ए होता है। अर्थात क्रेब्स साइकिल की शुरुआत एसिटिल कोएंजाइम से होती है, जबकि ग्लाइकोलिसिस की शुरुआत ग्लूकोज से होती है। ग्लाइकोलिसिस में CO2 मुक्त नहीं होती, क्रेब्स साइकिल में CO2 मुक्त होती है। ग्लाइकोलिसिस में दो एटीपी अणुओं का प्रयोग होता है। यह क्रिया ऑक्सी तथा अनॉक्सी दोनों परिस्थितियों में होती है। क्रेब्स साइकिल में एटीपी का प्रयोग नहीं होता, यह क्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही होती है। ग्लाइकोलिसिस के अंत में पायरुविक एसिड के दो अणु बनते हैं। क्रेब्स साइकिल के अंत में CO2 जल तथा ऊर्जा मुक्त होती है। ग्लाइकोलिसिस में ग्लूकोज अणु से आठ एटीपी प्राप्त होते हैं। क्रेब्स साइकिल में ग्लूकोज अणु से या क्रेब्स चक्र में ग्लूकोज अणु से 24 एटीपी अणु की प्राप्ति होती है। तो ये थे मुख्य अंतर क्रेब्स चक्र और ग्लाइकोलिसिस में। बच्चों, ग्लाइकोलिसिस या ग्लाइको अपघटन की शुरुआत करने के पहले हम ग्लाइकोलिसिस को परिभाषित करते हैं। ग्लाइकोलिसिस या ग्लाइको अपघटन श्वसन की प्रथम अवस्था है जो कोशिका द्रव्य में होती है। इस क्रिया में ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है। फलस्वरूप ग्लूकोज के एक अणु से पायरुविक अम्ल के दो अणु बनते हैं तथा कुछ ऊर्जा मुक्त होती है। ग्लाइकोलिसिस की अभिक्रिया कोशिका द्रव्य में संपन्न होती है।